सवाल है, वो कौन सा गुनाह है जो सबसे पहले एक औरत की वजह से हुआ था? आपके ऑप्शंस हैं ए कत्ल हुआ था, ऑप्शन बी झूठ बोला गया था, ऑप्शन सी नशा किया गया था, ऑप्शन डी चोरी की गई थी। सही जवाब है चोरी का गुनाह। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि वो कौन सा दरख्त है जिसको यहूदियों का दरख्त कहा जाता है? ऑप्शन ए बेरी का दरख्त, ऑप्शन बी गरकत दरख्त, ऑप्शन सी शहतूत का दरख्त, ऑप्शन डी सफ़ेदे का दरख्त। सही जवाब है गरकत दरख्त। सवाल है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात किस आसमान पर हुई? ऑप्शन ए दूसरे आसमान पर, ऑप्शन बी तीसरे आसमान पर, ऑप्शन सी सातवें आसमान पर और ऑप्शन डी पहले आसमान पर। सही जवाब है सातवें आसमान पर। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया में सबसे पहला गुनाह कौन सा हुआ था? आपके ऑप्शन है ए हसद हुआ था, ऑप्शन बी कत्ल हुआ था, ऑप्शन सी शिरक हुआ था और ऑप्शन डी काला जादू हुआ था। सही जवाब है हसद हुआ था। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि allah पाक के किस nabi ने तकरीबन 200 शहर आबाद किए थे? ऑप्शन ए हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और ऑप्शन डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। सही जवाब है हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में मौजूद किसको जन्नत का फूल कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ए माँ बाप को, ऑप्शन बी बच्चों को, ऑप्शन सी दोस्तों को और ऑप्शन डी उस्ताद को। सही जवाब है बच्चों को। सवाल है, allah पाक के किस nabi ने सबसे पहले जुमा के लिए गुस्ल फरमाया था? आपके ऑप्शन है ए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, बी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत शीस अलैहिस्सलाम।
सही जवाब है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि ज़माना कदीम में, पुराने ज़माने में जुमा को क्या कहा जाता था? आपके ऑप्शन है ए उरूबा कहा जाता था, ऑप्शन बी लोतस, ऑप्शन सी बोलस और ऑप्शन डी सातून। सही जवाब है उरूबा। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि वो कौन से सहाबी rasool हैं जो दीन के मामले में बहुत सख्त थे? ऑप्शन ए हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हो, ऑप्शन बी हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हो, ऑप्शन सी हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह अन्हो, ऑप्शन डी हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हो। सही जवाब है हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह अन्हो। सवाल है कि आप जानते हैं कि किस nabi की शहादत नमाज की हालत में हुई थी? आपके ऑप्शंस हैं ए हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम, बी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, सी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और ऑप्शन डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। सही जवाब है हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम। सवाल है कि आप जानते हैं कि allah पाक के किस nabi का मुकालमा एक चींटी से हुआ था? ऑप्शन ए हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सही जवाब है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे पहले किस मुल्क में रिश्वत ली गई थी? ऑप्शन आपके हैं ऑप्शन ए इंडिया में, ऑप्शन बी इरा-, इराक में, ऑप्शन सी शाम में, ऑप्शन डी मिस्र में। सही जवाब है इराक में। सवाल है, वो allah पाक के कौन से nabi हैं जिनको नबूवत के साथ सल्तनत भी मिली? allah ताला के पहले nabi जिनको नबूवत के साथ सल्तनत भी मिली। ए हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, बी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, सी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, डी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को। सवाल है, दीन इस्लाम का वो कौन सा ऐसा अमल है जिसके सवाब की कोई हद नहीं है? आपके ऑप्शन हैं ए हज की, ऑप्शन बी नमाज की, ऑप्शन सी ज़कात देने की, ऑप्शन डी रोज़ा।
सही जवाब है रोज़ा के सवाब की कोई हद नहीं। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि ज़ालिम बादशाह फ़िरौन ने कितने साल तक हुकूमत की थी? आपके ऑप्शंस हैं ए तीन सौ साल तक, ऑप्शन बी चार सौ साल तक, ऑप्शन सी दो सौ साल तक, ऑप्शन डी पाँच सौ साल तक। सही जवाब है चार सौ साल तक। सवाल है, क्या आप जानते हैं कि allah पाक के किस nabi का लक़ब ज़बीउल्लाह है? आपके ऑप्शंस हैं ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, बी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, सी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और डी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। सही जवाब है हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम। सवाल है, जिन औरतों को दुनिया में तलाक हो जाए उनको जन्नत में क्या मिलेगा? आपके ऑप्शंस हैं ए वही शोहर मिलेगा जो दुनिया में था, बी दूसरा शोहर मिलेगा, सी शादी ही नहीं होगी, डी हूर बना दिया जाएगा। दोस्तों सही जवाब मुलाहिज़ा फरमाएं।
दुनिया में तलाक होने के बाद दोबारा शादी ना की हो तो जिन औरतों ने दुनिया में शादी नहीं की उनको जन्नत में इख्तियार दिया जाएगा कि जिस आदमी को वो पसंद करें उससे शादी हो जाएगी। अगर वो किसी को पसंद ना करें तो हूर ऐन में मर्द पैदा करके allah ताला निकाह फरमा देगा। दूसरा, जिनको दुनिया में तलाक हो जाएगी उनके बारे में कोई तसरीह नहीं मिली। मुमकिन है कि इनको अगर साबका शोहर पसंद ना हो उनके साथ गैर शादीशुदा औरतों का सा मामला हो जा, किया जाए जो ऊपर बयान किया गया है। हो सकता है कि ऐसा मामला हो जाए जो गैर शादीशुदा औरतों के साथ बयान किया गया है, लेकिन इसकी अभी कोई तसरीह नहीं मिली, लिहाजा इसलिए।
सवाल है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती से उतर कर पहला काम क्या किया? आपके ऑप्शन हैं ए सजदा किया, ऑप्शन बी जहाद किया, ऑप्शन सी लोगों को खाना खिलाया, ऑप्शन डी कुर्बानी की। सही जवाब है कुर्बानी की।